नमस्कार, मैं हूँ श्रेय आर्या और आप देख रहे हैं India News Sports. आईपीएल को शुरू होने में महज कुछ ही दिन बचे हैं, लेकिन उससे पहले ही लखनऊ की टीम के लिए चिंताएँ बढ़ती जा रही हैं। अब दरअसल हुआ ये कि लखनऊ के तेज गेंदबाज Mark Wood इंजर्ड हो गए। Mark Wood अपनी कोहनी की इंजरी की वजह से टीम से बाहर हो चुके हैं। अब एक प्राइम गेंदबाज की टीम से बाहर हो जाने के बाद लखनऊ का टीम मैनेजमेंट हताश हो गया। आनन फानन में बांग्लादेश के cricket बोर्ड को दरख्वास्त लगाई गई कि उन्हें तस्कीन अहमद उपलब्ध कराए जाएँ, लेकिन बांग्लादेश की तरफ से साफ शब्दों में इनकार कर दिया गया है। दरअसल यह पूरा मामला है बांग्लादेश cricket बोर्ड की तरफ से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट को लेकर। आपको बता दें कि तस्कीन अहमद को Mark Wood की जगह लेने का ख्याल बनाया जा रहा था और इसीलिए लखनऊ की फ्रेंचाइजी के मेंटोर ने बांग्लादेश cricket बोर्ड को इसके लिए दरख्वास्त की थी, लेकिन आने वाली साउथ अफ्रीका सीरीज को देखते हुए बांग्लादेश के cricket बोर्ड ने तस्कीन अहमद को नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देने से मना कर दिया। अब इसके बाद से ही उनके लिए चिंताएँ बढ़ चुकी हैं। गंभीर की टीम में इस वक्त Mark Wood के साथ साथ दुष्यंत चमीरा, आवेश खान और रवि बिश्नोई मौजूद थे, लेकिन चूँकि Mark Wood अब इंजर्ड हो चुके हैं, उनकी जगह एक दूसरे ऑप्शन की तलाश की जा रही है। हालाँकि एक बात यहाँ पर जानने वाली यह भी है कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ सीरीज की वजह से जो बांग्लादेश ने नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट पे मना किया है, वहीं दूसरी तरफ साउथ अफ्रीका ने इस पर ऐसा कोई फैसला नहीं लिया है। जहाँ एक ओर बांग्लादेश अपने खिलाड़ियों को आईपीएल में आने से रोक रहा है, तो वहीं साउथ अफ्रीका ने अपने खिलाड़ियों को खुली छूट दे रखी है। और यही वजह है कि रबाडा और नोकिया समेत कई ऐसे गेंदबाज हैं जो आईपीएल में अलग-अलग फ्रेंचाइजी में आपको देखने को मिलेंगे। रही बात गुजरात के टीम की, तो उनके पास आवेश खान, दुष्यंत चमीरा और रवि बिश्नोई इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन Mark Wood जैसा प्राइम गेंदबाज टीम से चले जाने के बाद तस्कीन अहमद एक अच्छी चॉइस हो सकते थे। दरअसल मशरफ़ मुर्तज़ा के बाद तस्कीन अहमद वह इकलौते गेंदबाज हैं जो अच्छी रफ्तार के साथ भारतीय पिचों पर अच्छा कर चुके हैं। चूंकि मशरफ़ मुर्तज़ा पहले ही एक टीम के साथ जुड़ चुके हैं, तो इसीलिए तस्कीन अहमद को यह ऑफर मिला। हालाँकि बांग्लादेश cricket बोर्ड की तरफ से इस बार उन्हें एनओसी देने पर हामी नहीं भरी गई। बांग्लादेश cricket बोर्ड के चेयरमैन जलाल यूनुस ने कहा है चूंकि हमारे पास साउथ अफ्रीका सीरीज और उसके बाद एक घरेलू सीरीज श्रीलंका के साथ लगी हुई है, इसीलिए तस्कीन अहमद को हम नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं दे सकते। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले वक्त में Mark Wood की जगह गुजरात की टीम किसे अपने खेमे में शामिल करती है और वहीं किस तरह से अपने पेस बॉलिंग अटैक को गंभीर मैनेज कर पाते हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद।